हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज मैं Polyamide Fiber के बारे में लेके आया हूँ, जो प्रख्यात है Nylon के बारे में। बराबर, Polyamide Fiber क्या है? Nylon fibre. तो क्या समझेंगे आज हम? Physical and chemical property of nylon 6। क्या समझेंगे? Physical and chemical properties of nylon 6, बराबर। आज हम समझेंगे physical and chemical property of nylon 6, बराबर। पहले क्या करेंगे हम, Nylon के बारे में समझेंगे, physical, physical property के बारे में समझेंगे और chemical प्रॉपर्टी के बारे में समझेंगे। Nylon 6 and nylon 6 is an important polyamide fibre. क्या है Nylon 6? क्या है? इंपॉर्टेंट Polyamide Fiber है। It is a synthetic fibre. कैसा फाइबर है वो? सिंथेटिक। Nylon कैसा फाइबर है? सिंथेटिक फाइबर है, बराबर। It is produced by the polymerization of the different organic complex. इसको किसे प्रोड्यूस किया जाता है? तो पॉलीमराइज, पॉलीमराइजेशन करना पड़ता है फॉर डिफरेंट ऑर्गेनिक कॉम्प्लेक्स के। तो क्या मिलेगा आपको? Nylon 6, बराबर। तो basically it is produced by the polymerization of different organic complex, बराबर। Nylon 6 is a strong fibre. Nylon 6 कैसा है? स्ट्रॉन्ग फाइबर है। And it is use to carry the various types of the heavy task like nylon 6 6, बराबर। जो अभी Nylon 6 हम देख रहे हैं वो क्या है? स्ट्रॉन्ग फाइबर है और उसको हैवी चीज होती है उसको कैरी करने के लिए ये यूज होता है, बराबर। Generally the colour of nylon 6 is white. Generally colour क्या होता है Nylon 6 का? वाइट ही रहता है। But it could be colourful by adding the different dyes. इसको कलरफुल बना सकते हैं हम डाई डाल के, बराबर। अब हम समझेंगे physical property of nylon 6। जो Nylon 6 रहता है उसकी हम क्या देखेंगे? Physical property. तो टेनासिटी, टेनासिटी कितनी रहती है? Six to eight point five gram पर डेनियर, बराबर। कितनी रहती है? Six to eight point five gram पर डेनियर। उसकी डेंसिटी कितनी रहती है? तो यहाँ पे दिया गया है one point one four gram पर सीसी। कितनी रहती है? One point one four gram पर सीसी। अब हम देखते हैं तीसरे, इलोंगेशन एट ब्रेक। जो इलोंगेशन होता है वो कितना रहता है? तो यहाँ पे दिया गया आपको 15 टू 45 परसेंटेज उसका क्या रहता है। जब यार्न आप खींचते हैं तो कितना खींचेगा? 15 से लेकर 45% तक Nylon खींचेगा और बाद में क्या जाएगा? टूट जाएगा। इलास्टिसिटी उसकी कैसी है?
तो वेरी गुड है, बराबर। उसकी इलेक्ट्रिसिटी आप खींच खींच सकता है fifteen to forty five percent, तो उसकी बेसिकली इलेक्ट्रिसिटी क्या होगी, वेरी गुड होगी। मॉइस्चर रिगेन वैल्यू एम आर कितना रहता है, three point five to five, बराबर। जो पानी को कंज्यूम करता है Nylon 6 फाइबर वो कितना करता है, three point five to five percentage, बराबर। अब Nylon 6 की रेजिस्टेंस कैसी है, तो कि गुड है, बराबर। मेल्टिंग पॉइंट कितना है, 215 सेंटीग्रेड, बराबर। इससे ज़्यादा जाएगा तो क्या हो जाएगा, वो जल जाएगा, मेल्ट हो जाएगा, बराबर। Ability to protect the friction, जो अभी हम उसको समझ लो कि कई पार्ट्स में से पसार हो गए तो क्या होगा, फ्रिक्शन, घर्षण होगा, बराबर। तो उसका क्या क्या होता है, तो एक्सीलेंट कैसा है, ability to protect the friction, जो फ्रिक्शन से बचना है तो उसका क्या है, परफॉर्मेंस कैसा है, फ्रिक्शन जो फ्रिक्शन होता है उसके सामने उसका फंक्शन कैसा है, एक्सीलेंट। कलर कौन सा यूज करते हैं, हमने पहले भी देखा, तो कौन सा यूज करते हैं Nylon में, व्हाइट कलर। वो डाई से आप दूसरे कलर बना सकते हो डाई डाल के, मगर जनरली जब वो उसको पॉलीमर पॉलीमराइजेशन होके वो जो निकलता है वो कैसे निकलेगा, वाइट। लाइट रिफ्लेक्शन एबिलिटी, उसकी लाइट रिफ्लेक्शन एबिलिटी कितनी है, सही नहीं है, तो इधर पे दिया गया है नॉट गुड, बराबर। Ability to protect the heat up to the 150 degree centigrade, अब उसको प्रोटेक्ट कब तक किया जा सकता है, 150 डिग्री सेंटीग्रेड। उसके ज़्यादा ऊपर गया तो वो क्या होने जाएगा, गलना शुरू हो जाएगा। अब हम चलते हैं लक्ष्य, लास्ट लक्ष्य कहता है ब्राइट टू लाइट, कहता है ब्राइट से लाइट तक का, बराबर। अब हम दूसरा देखेंगे chemical property of Nylon 6। क्या देखेंगे, chemical property of Nylon 6, बराबर। तो अब पहले पॉइंट पे चलते हैं acid. Like Nylon 6 6, Nylon 6 has not enough ability against the acidic action. जो Nylon 6 रहता है उसकी इनफ एबिलिटी नहीं रहती है for against the acidic action, बराबर। अब हम चलते हैं दूसरे में। दूसरे में क्या है, basic. Basic does not cause harm to the Nylon 6। Basic कोई प्रकार का नुकसान Nylon 6 को नहीं पहुंचाता, बराबर। इसलिए क्या है, basic does not cause the harm to the Nylon 6। Nylon 6 has enough ability against the alkali, उसके पास क्या थी, इनफ सक्षमता है तो वो अगेंस्ट द अल्कलाई के, बराबर। अब हम चलते हैं तीसरे point, effect of bleaching. Bleaching से क्या होता है, the strong oxidising agent is harmful for the Nylon 6। अब जो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडेशन होगा, बराबर, तो क्या होगा, वो Nylon 6 को डैमेज करेगा, बराबर। अब हम, हम चलते हैं ऑर्गेनिक सॉल्वेंट। ऑर्गेनिक सॉल्वेंट क्या हमको समझाता है, it become soluble in any dense acid and pheno. अब जो समझ लो कि आपके पास ऐसा डेंस एसिड है और फिनोल है तो क्या हो जाएगा, Nylon क्या हो जाएगा, डिसॉल्व हो जाएगा। अब हम चलते हैं पांचवें, मिल्ड्यू। मिल्ड्यू कैसा रहता है Nylon 6 का? तो mildew can not cause the harm to the nylon 6। Mildew भी क्या करता है, वो Nylon 6 की प्रॉपर्टी को डैमेज नहीं करता, बराबर। हम चलते हैं लास्ट ना, अभी 6 रहा है, हम 6 पे चलते हैं इंसेक्ट। अब इंसेक्ट Nylon 6 का कैसा रहता है, तो insect cause harm to the nylon 6। Insect क्या करता है, वो Nylon 6 को क्या पहुंचा सकता है, नुकसान पहुंचा सकता है, बराबर। अब हम चलते हैं सातवें question. Dyes nylon 6 could be dye by the direct dye, acid dye, wet dye. अब जो Nylon Fiber रहता है उसको कलर करने के लिए 3 डाई यूज होती है। तो यहाँ पे दिया गया डायरेक्ट डाई दिया गया, एसिड डाई दिया गया और वेट डाई दिया गया, तीनों चीजें दिया गई। तो हम तीनों चीज यूज कर सकते हैं Nylon 6 को डाई करने के लिए, बराबर। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है और आपको टेक्सटाइल नॉलेज गेन हुआ है तो जरूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, शेयर करना मत भूलिए। Thank you.